जय Shri Mata ji I am Aparna Ganguly from Kolkata and हमारे साथ जुड़े हैं संजय रोशन तलवार जी। संजय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के मीटिंग में। नमस्ते। सो, आज हम हम चेष्टा कर रहे हैं Immaculate Ideal Human Foundation की ओर से हम छोटे छोटे सीरीज निकालेंगे जिसमें हम लोग ये समझना चाहेंगे संजय जी से कि ये जो हम लोगों ने फिल्म बनाई है गृह लक्ष्मी और इसका सेकंड पार्ट जो हम निकालने वाले हैं जो है महालक्ष्मी पथ, जो हम बहुत जल्दी रिलीज करने वाले हैं, तो इन फिल्मों के पीछे क्या मकसद है, ये प्रश्न हम पहले संजय जी से आज करना चाहेंगे कि आ, आपने हमको सबको पता है जो हम लोग सहयोगी हैं और जो हमसे और भी जुड़ने वाले हैं कि किस प्रकार से फिल्मों के द्वारा जो जो भी प्रचार होता है वो काफी एक चैलेंजिंग है, तो वही हम आज जानना चाहेंगे संजय जी से, क्या चैलेंजेस आपके आए और इस मूवी के पीछे मकसद क्या है।
नमस्ते।
Over to you Sanjay ji.
जय Shri Mataji. आप सब भाई बहनों को मुझे अपर्णा जी आपको भी और सबको बताने में ये बहुत गर्व हो रहा है कि आज इतने सालों के बाद जब Shri Mataji ने घोषणा की थी 2002 में, हैं, और वो भी मेरे साथ, मैं अकेला था उनके साथ, जब उन्होंने कहा था कि बड़े पर्दे पर आप अपने भजनों को ले जाइए, अब आपके 21 सीडी निकल चुके हैं गणपति पुले से लोगों तक, हर जगह घर में पहुंच गए हैं, तो अब आप इसको अगले स्तर पे ले जाइए जो कि बड़ा पर्दा है सिनेमा का। तो 2002 का ये उनका ऐलान हुआ हुआ, जब उन्होंने मुझसे ये प्रश्न किया था तो उस समय मेरे मन में आया कि माँ इतना बड़ा काम मैं कैसे करूं, तो माँ ने कहा इसमें आप अपना अहम मत लाइए, ये मैं करूंगी और मैं कर चुकी हूँ। और फिर बंधन देते हुए उन्होंने ये भी कहा कि जब भी आप कोई भी प्रयत्न करेंगे इस, इस विषय में आगे बढ़ने के लिए, तो वो दरवाजे खुलते जाएंगे उस प्रयत्न के, और आगे आपको अपने भाई बहन मिलेंगे जो आपकी सपोर्ट करेंगे। मगर उन्होंने एक चेतावनी भी मुझे दी थी कि आप सहज योग में हर किस्म को ये परमिशन है आने की, तो बहुत सारी नकारात्मकता भी हमारे सहज योग में आ जाती है जो आपका विरोध करेगी, तो आपको इससे चौ, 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 चौकस रहना है और आपको ये याद रखना है कि मेरा आशीर्वाद है, मेरा बंधन है आपके साथ, और आप लगे रहिए और आपका कार्य हो चुका है, आप बस अपनी मेहनत के थ्रू ये जान जाएंगे। तो मैंने जब 2008 में Shri Mataji को सुना था पहले, क्योंकि ये बात तो 2002 में हुई और 6 साल बाद Shri Mataji ने कहा कि सबको सहज योग एक सृजन शक्ति से अपनी जो आपकी जागृत है, तो जब आप ध्यान करते हैं, आप गहराई में जाते हैं, तो आपकी सृजन शक्ति जो है वो इतनी एक्टिव हो जाती है, इतनी मजबूत हो जाती है कि आप सहज का प्रचार प्रसार भी तीन तीन चार चार लोग जाके जगह जगह कर सकते हैं। ये 2008 में उनका ऐलान था और वही सृजन शक्ति से एक फिल्म बननी है जो 2002 की बात मेरे मन में आई रही। जब Shri Mataji ने अ, वो लिया, अ, क्या कहते हैं, Shri Mataji हमको छोड़ के चली गई और उन्होंने समाधि ले ली 2011 में, तब मेरे मन में ये आया कि मुझे ये कार्य करना है, Shri Mataji का बताया हुआ, और समय बहुत जल्दी जल्दी बीत रहा है। और Shri Mataji का ये भी कहना था कि ये बहुत सहज के प्रचार प्रसार में ये बहुत बड़ा कार्य करेगी, क्योंकि समय के साथ साथ नकारात्मकता इतनी बढ़ती जाएगी कि सहज योग को ही ना खत्म कर दे। तो सहज योग में भी घुस गई है ये नकारात्मकता। अब आप तो सब जानते ही हैं जो चल रहा है आजकल, तो उसमें ये फिल्म जो है बहुत बड़ा कार्य करेगी। और मुझे आज दिख रहा है, जब से मैंने गृह लक्ष्मी बनाई है 2019 में, 2018 में शूट करके 2019 में फाइनली बनी है, माँ की कृपा से, मैंने नहीं बनाई, माँ ने बनाई, पर मेरे भाई बहनों ने हर दरवाजे खुलने पर आगे आके हमारी मदद की है और ये Shri Mataji की बात को साकार किया है कि ये फिल्म गृह लक्ष्मी जो थी, जिसको नाभि, नाभि से शुरू करके और हम इसको अब महालक्ष्मी पद तक लेके जा रहे हैं और जा चुके हैं, हम लोगों तक सहज योग पहुंचा रहे हैं प्रचार प्रसार के लिए। बेसिकली हमारा मेन मकसद यही है जो Shri Mataji का आदेश मेरे को हुआ था। बताएं आगे।
तो ठीक है संजय जी, ये तो बहुत अच्छा लगा सुन के कि Shri Mataji ने स्वयं अपनी इच्छा प्रकट प्रकट की थी कि किस प्रकार से हम मीडिया के जरिए लोगों तक, आम जनता तक सहज योग प्रचार कर सकते हैं। तो अब जबकि हमने ये आपने ये मूवी बना दी है, ऑफकोर्स टीम वर्क लगा है, तो अब जो ये मूवी बना दी है तो अब अब आप थोड़ा हमको आइडियाज दीजिए कि किस प्रकार से स्टेट वाइज हमें क्या करना है, कि कैसे वॉलंटियरिंग करना है हमें, जिससे कि हम मैक्सिमम लोगों तक पहुंच सके। मतलब कि एक स्ट्रीमलाइन वे में एक प्लानिंग का जरूरत होगा, तो कुछ भी प्लानिंग के विदाउट होता नहीं है। हनुमान जी का आशीर्वाद लेके आप हमें कभी बताइए किस प्रकार से राज्य state wise how we are suppose to, what we are suppose to do as volunteers and how do we go about it.
हाँ
आपका क्या क्या सपोर्ट रहेगा और हमें क्या करना है इसके बदले में?
जी बिल्कुल। देखिए, अब माँ ने फिल्म तो बनवा दी है हमारे हाथों और एक अच्छी सी टीम भी है और बच्चे भी हमारे साथ जुड़ गए हैं जो उन्होंने मदद कर करके इस स्तर पे लाए हैं कि फिल्म रिलीज के कगार पे खड़ी है। तो फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर को दे दी गई है। हम तो एक प्रोडक्शन हाउस थे, Immaculate Ideal Human Foundation, अब डिस्ट्रीब्यूटर को चली गई है। अब डिस्ट्रीब्यूटर और एग्जीबिटर के बीच में जो रिश्ता है वो है कि वो ज्यादा से ज्यादा सिनेमा ले लेता है पूरे हिंदुस्तान में, उसको सैटेलाइट पे चढ़ा देता है और सैटेलाइट पे चढ़ने के बाद वो ऐलान कर देता है कि इन सिनेमाओं में पिक्चर आएगी। तो आम फिल्म जब डिस्ट्रीब्यूट होती है तो इसी किस्म से होती है, मगर ये क्योंकि एक सहज योग पे आधारित फिल्म है जो आम जनता नहीं जानती है, इसलिए इसके लिए हमें आप जैसे वॉलंटियर सहयोगियों की जरूरत पड़ेगी जो माँ के सच्चे बच्चे हैं। कि पहली चीज तो ये है कि क्योंकि इतनी हवा चली है कि ये फ़िल्म नहीं देखनी है, इसको मत दिखाओ, ये बहुत हवा चल रही है आजकल। क्यों, कहाँ से चल रही है? ये वो नकारात्मक शक्तियाँ हैं जो ऊपर स्तर पे बैठ के लोगों को मना करती है। तो ये नकारात्मक शक्ति का आपको ध्यान नहीं देना है, आपको केवल अपने चैतन्य पे भरोसा करना है। आपको चैतन्य आता है, आप ध्यान करते हैं तो आप अपने चैतन्य से नापिए और देखिए कि क्या हमें वॉलंटियर बन के संजय जी या Shri Mataji की कही बात पर अमल करना है, ये फ़िल्म को जन जन तक पहुंचाना है ताकि आत्म साक्षात्कार जैसी विधि लोग सहजयोग को समझ सकें और उससे अपना जीवन सुधार सकें। और ये एक तेज तरीका है सहजयोग को फैलाने का जो Shri Mataji कहती थी। और अगर आप इसमें जुड़ जाते हैं तो ये सौवें जन्मदिन पे Shri Mataji का बहुत बड़ा कार्य होगा। अब इसको कैसे जोड़ा जाए? तो मैंने जैसे कहा था कि फ़िल्म तो सैटेलाइट्स पे चढ़ चुकी है। सैटेलाइट के कई नाम हैं, तीन चार किस्म की सैटेलाइट है, यूएफओ है, स्क्रैबल है, क्यूब है, के सरा सरा है और कई किस्म के सैटेलाइट्स हैं जो इंडिया में ऑपरेट करते हैं। पर ज्यादातर यूएफओ, स्क्रैबल या क्यूब चलता है हर सिनेमा में, 80 टू 90 परसेंट सिनेमा में ये रहता है। और इस जगह पे हमने फ़िल्म चढ़ा दी है, ये कार्य हो गया हमारा। और ये सब आप लोगों की मदद से ही हुआ है, जिन्होंने योगदान दिया है लगातार हमारे को। अब क्या है कि अब हमने एक तारीख निकाली है फ़िल्म की तारीख रिलीज करने की, वो है 27 अक्टूबर 2023, जो कि एकदम दशहरे के बाद और दिवाली तक चलाने का हमारी उम्मीद है। क्योंकि ये महालक्ष्मी का नाम है, महालक्ष्मी पथ माने महालक्ष्मी का जो पाथ है, जहाँ कुंडलिनी सुषुम्ना का जो मार्ग है उसके ऊपर यह आधारित है। और महालक्ष्मी पूजा का बहुत ही उचित समय है इसको रिलीज करने का। इस समय पे आमतौर पे कोई नकारात्मक फ़िल्म नहीं आती है, क्योंकि लोगों को इतना ध्यान होता है कि ये एक धार्मिक समय है, उसमें हम लोगों को धर्म से जुड़े रहना। तो इसी समय ये फ़िल्म को अगर हम पब्लिक के आगे पेश करेंगे, क्योंकि आपको मैं बता दूँ ये फ़िल्म प्रचार प्रसार के लिए, ये उनके लिए नहीं है जो आम फ़िल्मों में मजा लेने जाते हैं। इसमें मजा भी है और साथ में आत्म सुधार भी है। तो ये ऐसी फ़िल्म आपके सेंसर बोर्ड ने बुला के हमें ताली बजा के बताया है कि जो आपने फ़िल्म सहजयोग समझाने में ये बनाई है, ये हर आदमी तक पहुंचेगी और हर आदमी इसको मांगेगा। ऐसा आपने जो लक्ष्य बनाया है वो पूरा होगा। ये सेंसर बोर्ड ने कहा है, जिन्होंने आज तक सहजयोग के बारे में कभी कोई बात ही नहीं सुनी हो या सहजयोग का कोई एक्सपीरियंस ना हो, और वह खुद सहजयोग मांगने लगे। तो इतने बड़े पैमाने पे जो सेंसर बोर्ड ने हम लोगों को अनुमति दी है फ़िल्म को लेकर, तो कोई भी व्यक्ति इसके खिलाफ हो नहीं सकता अनलेस वो नकारात्मक हो। ये बात तो पक्की है। तो आप लोग अपने चैतन्य से इसको जांच लें कि ये फ़िल्म अब हम तैयार है सिनेमा में आने के लिए 27 अक्टूबर को, और आज से लेके 27 अक्टूबर तक लगभग तीन महीने हैं।
तीन महीने हमने जानबूझकर चार महीने दिए जब ऐलान किया था, एक महीना हो चुका। हमने कई ग्रुप्स को जोड़ा है अलग अलग सहयोगी ग्रुप्स को अलग अलग स्टेट्स में। जैसे कि हम इसको यूपी में रिलीज़ करना चाहते हैं, दिल्ली में रिलीज़ करना चाहते हैं, महाराष्ट्र में रिलीज़ करना चाहते हैं मध्य प्रदेश में और यूपी में हर जगह। और हम पाँच ज़िले हमने चुने हैं जहाँ पे हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर साहब हैं वो बहुत स्ट्रांग हैं, उनके अच्छे कनेक्शन हैं वहाँ के थिएटर्स में। और वो कहते हैं कि जहाँ जहाँ यूएफओ चलेगा, यूएफओ सैटेलाइट चलेगा, वहाँ हम आपको थिएटर उपलब्ध कर देंगे, आपको ज़्यादा राशि नहीं देनी पड़ेगी। केवल लोगों को जाके सिनेमा हॉल में टिकट खरीद के पिक्चर देखनी है। जैसे आम इंसान आम पिक्चर देखने जाता है, वैसे ही वो महालक्ष्मी पथ को भी सिनेमा थिएटर में जाके देखेगा। सहज योगी का एक ही तात्पर्य है, एक ही कार्य है जो मैं चाहूँगा मेरे भाइयों और बहनों से कि पूरे हिंदुस्तान में आप लोग एक हो जाएँ और आप अपने नजदीकी सिनेमा हॉल में आप कोशिश करें इसको हाउसफुल करने का 27 अक्टूबर से पूरा एक हफ्ता, क्योंकि ये एक हफ्ता रोज सात दिन एक शो हम आपको उपलब्ध कराएँगे और आपको बस अपने सेंटरों में जहाँ पे आप ध्यान करते हैं, अपने जिलों में जहाँ आपके लोग सहयोग चलाते हैं, हमने सुना है सहयोग चलाने वाले वहाँ कोऑर्डिनेटर रहते हैं, आपके सेंटर्स में सेंटर लीडर रहते हैं, उन लोगों से आग्रह करिए कि आप लोग ये फ़िल्म देखना चाहते हैं, कृपया इसका अनाउंसमेंट हो। हम लोग ने इसके पोस्टर बनाए हैं, हम पोस्टर्स भी बांट रहे हैं और काफी पोस्टर्स महाराष्ट्र में जा चुके हैं। मैं महाराष्ट्र का दौरा भी कर रहा हूँ संगीत को लेकर और लोगों के साथ जुड़ जुड़ के लोग मेरा साथ दे रहे हैं। ये बहुत अच्छी चीज है क्योंकि लोग चैतन्य का इस्तेमाल करके मेरे साथ माँ के इस कार्य के साथ जुड़ रहे हैं और, और सहयोग का प्रचार प्रसार इस फ़िल्म के द्वारा होगा। ये आपको विश्वास अपने मन में लाना है, तब आप बढ़िए, हमारे ग्रुप्स में हमारे को नाम दीजिए, अपने नाम भेजिए हमारे इमेकुलेट में, मेरे नंबर्स हैं, अपर्णा जी बताती हैं, और हमारे ईमेल आईडी हैं, हमारे हमको व्हाट्सएप करिए कि आप जुड़ना चाहते हैं, आप ये पिक्चर चलाना चाहते हैं अपने सेंट्रल लीडर से, अपने कोऑर्डिनेटर से, अपने जो भी लोग संचालक हैं सहज योगा के, जिन्होंने अपने आप को संचालक बनाया है इस वक्त सहज योग में, नकारात्मकता को छोड़ दीजिए, सकारात्मक लोगों के साथ आप जुड़िए और आप देखिएगा कि पूरा भारत एक हो सकता है। ये फ़िल्म ज्यादा से ज्यादा सिनेमा में जाने का मतलब ये है कि अगर पहला हफ्ता सहयोगी जाएँ और इस हॉल्स को भर देंगे तो एकदम मीडिया की अटेंशन जो है वो इस सिनेमा पे आ जाएगी और Shri Mataji और सहयोग के बारे में चर्चा शुरू हो जाएगी। और ये हमारे पूरे मीडिया में जब होने लगेगा तब सहयोग का प्रचार प्रसार बहुत तेजी से होगा। अब मुझे समझ आती है कि Shri Mataji ने ऐसा करने को क्यों कहा, क्योंकि ये होने का संभव है, मगर अब हम सबको अपनी जागृत अवस्था में आके हमारे साथ जुड़ना है, अपने लीडर्स में, अपने सेंटर्स में ऐलान करना है, अपने ग्रुप्स बना के जोड़ना है और आपको कमिट करना है कि सात दिन 27 अक्टूबर से लेके सात दिन, एक दिन एक शो आप हाउसफुल करेंगे और हर इंसान को कम से कम पाँच से दस नए लोगों को लेके जाना है। अब चाहे आप उनका टिकट खरीदें, चाहे वह खुद अपना टिकट खरीदें, उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि टिकट का जो कॉस्ट है वो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ से ऊपर होगा भी नहीं। ये बात पक्की है। ये धार्मिक फिल्म है, ये वैसी फिल्म नहीं है जिसमें हम पाँच सौ, सात सौ, हजार, दो हजार वाली टिकट बेचने वाले हैं। हमने ऐसा ऐलान किया है अपने थिएटर्स के साथ कि ये Shri Mataji का कार्य है, इसको कम से कम दाम में आप कृपया अपने सिनेमा में लगाइए, जहां आपका खर्चा कम से कम हो उसको आप टिकट के द्वारा चार्ज करिए। तो वो तो करना ही है, क्योंकि हम इसको एक प्रॉपर तरीके से रिलीज कर रहे हैं। जैसे प्रोड्यूसर ने डिस्ट्रीब्यूटर को दी, अब डिस्ट्रीब्यूटर एग्जीबिटर के बीच में जो भी बातचीत हुई है वह डिस्ट्रीब्यूटर भी सहयोगी है। तो आप मजे की बात यह है कि Shri Mataji ने वो आखिरी दरवाजा भी खोल दिया कि जहां सहयोगी भाई आ गए, हमारे साथ जुड़ गए हैं और वो हमसे कोई राशि नहीं मांग रहे हैं इस वक्त। वो केवल कह रहे हैं आप जाइए, पिक्चर लगेगी, सब लोग जाके हॉल भर दीजिए, टिकटें खरीदनी होंगी। बस टिकटें खरीदने से ये जो होता है इनका खर्चा, पिक्चर चलाने का खर्चा, पिक्चर से भरमाई लेने का खर्चा, वो सब हमारा रिकवर होता है, जिससे कि हम लोगों ने बहुत ज्यादा राशि से फिल्म बनाने में अ, अ, हासिल किया है ये मुकाम को। और Shri Mataji कृपा है कि जब मैं आज से 25-30 साल पहले रिकॉर्ड करता था अपने कैसेट, तो मेरे कैसेट की रिकॉर्डिंग सबसे महंगी जाती थी। तब भी लोग कहते थे यार जो चीज हजार दो हजार में रिकॉर्ड होती है, तलवार जी जाके दस हजार में रिकॉर्ड करते। मैं आपको एक बात बताऊं, Shri Mataji ने स्वयं कहा था कि सहज योग में अगर कार्य बिल्कुल स्वच्छ और अच्छा होना है तो ये जान लीजिए कि ये सबसे उचित चीज है, सबसे बढ़िया चीज है और इसको बढ़िया ढंग से होना है। आप ये मत सोचिए कितना खर्चा आएगा, आप ये सोचिए क्या आप इसको कर सकते हैं, क्या आप इसके सक्षम हैं। तो पूरी दुनिया में इसकी क्वालिटी की जो वैल्यू है वो बहुत हाईएस्ट होनी चाहिए। और वही मेरी, आपने देखेंगे भजन की रिकॉर्डिंग्स ऐसी रही हैं कि आज से 20-20 साल 30-30 साल पहले जो हमने कैसेट रिकॉर्ड किए थे वहां भी दो-दो ढाई-ढाई लाख लगते थे। और कभी-कभी तो Shri Mataji ने स्वयं वो राशि दी है उसको रिकॉर्ड करने की, क्योंकि वह स्वयं मॉनिटर करती थी मेरे सारे भजनों की रिकॉर्डिंग। ये मेरी खुशकिस्मती है कि Shri Mataji ने मुझे भजनों के द्वारा सहयोग से जोड़ा। मैं आम सहजी हूँ, मैं कोई एक आर्टिस्ट नहीं हूँ। मैंने आज तक किसी पब्लिक प्रोग्राम में जाके गाने के लिए कोई पैसा नहीं मांगा आज तक। मैं आज तक कोई भी परफॉर्मेंस के लिए कुछ नहीं मांगता। मैं बस जैसे आप पब्लिक प्रोग्राम का आयोजन करते हैं सहयोग फैलाने के लिए, वैसे मैंने एक बार फिल्म का आयोजन कर दिया। अब आप सिनेमा हॉल भरते रहिए तो ये फिल्म के पब्लिक प्रोग्राम हर सिनेमा हॉल में लगातार साल भर चलते रहेंगे। और अगर ये लगातार साल भर चलते रहे तो अब माँ का सौवें जन्मदिन पे इससे बड़ा तोहफा हम अपने आप को क्या दे सकते हैं, Shri Mataji को क्या नमन कर सकते हैं।
तो मेरी आप सबसे ये विनती है कि हमने जो ग्रुप्स बनाए हैं, हम लोग मीटिंग्स बुलाते हैं, शायद इस संडे भी सुबह ग्यारह या बारह बजे हम एक मीटिंग बुलाएँगे। आप उन ग्रुप्स में आइए, हमारी मीटिंग्स अटेंड करिए। आपके जो प्रश्न होंगे, कैसे सिनेमा बुक करना है, सिनेमा हॉल मैनेजर से बात करानी होगी हमारी, ताकि हम पक्का कर लें आपका सिनेमा हमारी लिस्ट में आ जाएगा कि इस सिनेमा में चलाना है, ये लोग सातों दिन भरेंगे। कोई लोग सात दिन नहीं भर पाते, कहते हैं हम तीन दिन भरेंगे, चार दिन भरेंगे, दो दिन भरेंगे, एक दिन भरेंगे, उससे फर्क नहीं पड़ता। सात दिन का हमें पूरा एक कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है एक सिनेमा हॉल का। आप चाहे एक दिन जाए चाहे सात दिन जाए, खर्चा हमारा सेम होता है। तो वो खर्चा भी आपको नहीं देना है, बस केवल जाके टिकट खरीदना, हम आपसे कुछ भी नहीं कह रहे देने के लिए। तो अब इसमें क्या रुकना, अब आप आगे बढ़िए, आप एक एक आदमी जुड़ेगा, इस फिल्म को दिखाने में सक्षम होगा, हमारी पिक्चर को सिनेमा हॉल में लोगों को ले जाके दिखाएगा और बाद में सिनेमा के पर्चे बांटेगा अपने सेंटर के और बोलेगा कि आप आइए, आपने पिक्चर देखी है, आपको सहज चाहिए, आप आइए हमारे सेंटर में, हम आपको और बताएँगे। और जो लोगों की इच्छा हो तो हॉल वालों से पहले बात कर लीजिए, वहां आत्म साक्षात्कार का पंद्रह मिनट बीस मिनट का प्रोग्राम रख लीजिए, क्योंकि फिल्म आजकल तीन तीन घंटे के लिए हॉल मिलते हैं और फिल्म दो घंटे पांच मिनट की है, तो आपके पास पच्चीस मिनट हैं, तो उस पच्चीस मिनट में अगर पंद्रह मिनट इंटरवल भी जाता है तो कम से कम दस से पंद्रह मिनट आप आराम से आत्म साक्षात्कार का प्रोग्राम करके बच्चे बांट सकते हैं या कोई बातचीत कर सकते हैं अपने ऑडियंस के साथ। तो ये आपका पब्लिक प्रोग्राम हो जाता है एक तरह से। बस Shri Mataji की ये जो इच्छा है इसको हम पूरा करने के लिए आपके सामने आए हैं, हाथ जोड़ के आप लोगों से विनती करते हैं कि आप लोग कृपया अपने चैतन्य के द्वारा हमारे साथ जुड़ें और हमारा सहयोग दें। जय Shri Mataji.
जय Shri Mataji. संजय जी, इस इस सेशन को हम लोग समाप्त करेंगे आज। इसकी अगली कड़ी फिर से हम जो आ, कुछ और प्रश्न जगेंगे जब, तो उसका आपसे हम लोग चाहेंगे कि आप उसका उत्तर दें। तो सिर्फ ये बात कहनी थी कि आ, आप जब ये ये जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं तो वो हमें आ, अगर स्टेट वाइज कौन से कौन से सिनेमा हॉल्स में रिलीज होगा ये इसका अगर लिस्ट दे दे तो हम लोग स्टेट वाइज वॉलंटियर्स को प्रिपेयर कर सकते हैं कि यहाँ यहाँ आप टिकट खरीद सकते हैं। बुक माई शो के जरिए भी होगा, I am sure, जहाँ पे हो गए।
हाँ,
हाँ, तो जो जो होंगे वो बुक माई शेयर वाले का, तो हम लोग फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि वॉलंटियर्स होंगे हमारे साथ जो जुड़ेंगे इमैकुलेट को के साथ जुड़े, उन लोगों के पास कम से कम स्टेट वाइज, ऑब्वियसली महाराष्ट्र के पास, महाराष्ट्र के पास महाराष्ट्र के लिस्ट ऑफ फिल्म हॉल्स होंगे, कोलकाता के पास कोलकाता के फिल्म हॉल होंगे, तो वो वाला हमें उसका आयोजन हमें I think करना पड़ चाहिए फ्रॉम द इमैकुलेट.
बुक माई शो में आएगा।
ये हम करेंगे so that people will know कि कहाँ, जैसे हम लोग कलकत्ता का ले लीजिए, अगर हमारे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट है, वेस्ट बंगाल अगर ले लेंगे, है ना, तो अगर एक तो प्रॉपर कोलकाता हो गया, फिर सिलीगुड़ी हो गया, जलपाईगुड़ी हो गया, ये वो, तो सबका हमें ये ऐसे करके अगर हमको कोई अगर दे दिया जाए तो फिर बहुत अच्छा हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
फिर हम लोग हर एक डिस्ट्रिक्ट के युवा शक्ति को और हेड सेंटर लीडर्स को इन्वॉल्व कर सकेंगे और बोलेंगे इस इस मूवी हॉल में रिलीज होने वाला है, उसके मुताबिक आप लोग लीफलेट बनाइए। वो भी शायद हम ही बनाते हैं, वो तो मैं बनाती ही हूँ। तो लीफलेट बनाएँगे, उसमें सेंटर के कुछ उस डिस्ट्रिक्ट के सेंटर्स के नाम भी रह सकते हैं, पीछे आगे रहेगा। कुछ दिनों पहले से मूवी हॉल्स में हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं कि अपना आत्म साक्षात्कार भी पाइए और जानिए कि what is spirituality all about, आध्यात्मिकता आखिर है क्या। आज तक तो हमारे देश में, दुनिया में और कितने यूट्यूबर्स आ गए, आपने देखा होगा कैसे मेस्मराइज करके लोगों से कैसे पैसे ईट रहे हैं और कैसे मीडिया उनके ऊपर उछल पड़ रही है। मेरे को दुख होता है ये देख के कि हम लोग, हम लोगों को बहुत जल्दी और तेजी से काम करना चाहिए, ऑनेस्टली स्पीकिंग। एनीवे, तो Sanjay ji, thank you for so much for being, for giving your time. ये कड़ी हम आज फिनिश करते हैं, इसके बाद जो प्रश्न आएँगे उसको लेके हम सेकंड कड़ी अपना करेंगे। जय Shri Mataji.
जय Shri Mataji, जय Shri Mataji.